लीजिए दोस्तों कक्ष्य 10 वी का गणित का पेपर आ चुका है जल्दी से जल्दी आप सारे के सारे कुश्यनों को उत्तर सहीत देख लीजिए कक्ष्य दस्वी अर्द वार्सिक परिक्ष्या विसे है आपका गणित दोस्तों पूरा वीडियो लाश्ट तक देख ले और एक एक कुश्यनों को आप अच्छे से हल कर ले खीगे आपको मैं सारे उत्तर बताऊंगा सबसे पहले सही विकल्प देख लीजिए 96 और 404 का HCF होगा तो दोस्तों इसका HCF 4 होगा मतलब याद रखना 4 is the correct answer जो कि आपके option number second में दे रखा है अगला देखिए 12 और 15 का HCF होगा 12 और 15 का जो HCF है वो आपको बताना है तीन ठीके अगला देखिए 2 संक्याओं का गुणन फल बराबर 32 तता उनका LCM 8 है तो उनका HCF क्या होगा तो इसमें आपको याद रखना इसका correct answer आएगा 4 अगला देखिए 4 और 7 का महत्तम समाप वर्तक क्या होगा HCF क्या होगा 4 और 7 का ठीके तो इसमें आपको बताना है 1 4 और 7 का जो HCF होगा 1 अगला किसी पुरुणांक M के लिए सम पुरुणांक निम्न स्वरूप का होता है तो इसका आएगा option number C 2 M ठीके संक्याओं 5 15 20 के लिए LCM HCF का अनुपात होगा ठीके आपको 6 वाले पर ध्यान रखना है 6 वाला जो है इसका correct answer आएगा option number D ठीके 12 अनुपात 1 ठीके यह आपके पूरे मैंने बता दिये हैं दोस्तों complete अच्चे से आप क्या करेंगे हल कर लेंगे और अपनी परिक्षा में ही लिख कर जाएंगे दोस्तों ठीके अच्चे से आप याद रखें अगला देखिए रिक्तिस्थानों की पूर्ति कीजिए यह रिक्तिस्थान रिक्तिस्थान के बाद में कुश्चन में आपको बताऊंगा भाज बराबर भाजक इंटू भागपल प्लस तो यहाँ पर आपको लिखना है शेश फल क्या लिखना है शेश फल लिखना है इसके बाद में संख्याओ आठ नौर पच्चिस के HCP का मान तो इसमें आपको बताना है की एक होता है ठीके, आठ नौर पच्चिस के HCP का मान एक होगा अब सत्य असत्य दो धनात्मक पूर्णांक A और B दिये रहने पर एसी अद्वित्ति पूर्णंक संक्याएं Q और R विद्यमान है की A बराबर B Q प्लस R ठीके इसके बाद में 0 R B है तो ये सत्य है या असत्य है तो इसमें आप लिखेंगे सत्य ठीके सत्य लिखेंगे अगला देखिए एक प्राकरत संक्या का अभाज गुननखंड उ अंसर हो जाएगा इसके बाद में कुश्यन नंबर 4 देखिए एक सब्दिया एक वाक्य में उत्तर लिखिए कुश्यन नंबर 4 में एक सब्दिया एक वाक्य में उत्तर है 94 और 404 का HCA लिखना है ठीके तो अच्छे से याद रखना इसका जो HCA पे वो आएगा 2 अगला ये तो विसम होगा क्या होगा विसम होगा और ये आपके प्रसने संख्याओ 135 और 225 का HCA ग्याद करने के लिए यूकलिट विभाजन एलगोरित्म का प्रियोग कीजिए संख्याओ 866 और 255 का HCA ग्याद करने के लिए यूकलिट विभाजन को एलगोरित्म का प्रियोग करक वहाँ इसकी कितनी टेरियां बनाना चाहती है कि प्रत्यक टेरिय में बर्पियों की संक्या समान रहे तता यह टेरियां बर्पि की परात में नियून तमिस्तान गेर है इस काम के लिए प्रत्यक टेरिय में कितनी बर्पियां रखी जा सकती है और उसके बाद में किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकडी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बेंड के पीछे मार्च करना है दोनों समुहों के को समान संक्या वाले इस्तंबो में मार्च करना है और उन इस्तंबो की अधिक्तम संक्य क्या है वे मार्च कर सकते हैं यह आपको बताना है चलिए और भी आपके कुश्चन है यह देख लीजी दोस्तों आच्छे से आपको इसका स्क्रीन सोट ले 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 ना है ठीके? बिल्कुल स्क्रीन सोट ले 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 ना है और यह आपके और भी आपके सही विकल्प आज आ चुके हैं दोस्तों ठीके? इसका देखिए यदि द्विगात भाउपद एक्स वर्ग पिलस बी एक्स पिलस सी के सुन्यक अलफा और बीटा है तो अलफा बीटा का मान कितना होगा? तो इसका आएगा सी बटे ए ठीके? बतला अप्शन नमबर वन अगला दूसरा देखिए यदि द्विगात भाउपद एक्स वर्ग पिलस बी एक्स पिलस सी के सुन्यक अलफा और बीटा हो तो अलफा ब्लस बीटा का मान क्या होगा? तो इसमें याद रखना है माइनस बी बटा ए माइनस बी बटा ए इसके बाद में रेकी भाउपद एक्स प्लस बी का सुन्यक होगा जो रेकी भाउपद है उसका एक्स बटा जो बी है ठीक है एक्स प्लस बी का जो सुन्यक है वो आपको इसमें बताना है ओप्शन नमबर सी माइनस भी बटा ए ठीक है माइनस भी बटा ए अगला देखिए कुश्यन नमबर फोर फटाफ़ट कर लीजी हल और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए बहुपद एक्स वर्ग माइनस तीन के सुन्यक होंगे ठीक है तो इसमें आपको बताना है सुन्यक बताना है आएगा इसमें प्लस माइनस करनी तीन ठीक है ओप्शन नमबर ए अगला देखिए बहुपद एक्स वर्ग प्लस 7x प्लस 10 के सुन्यक होंगे इसके भी आपको शुन्यक बताना है x work plus 7x plus 10 के शुन्यक तो इसमें आएगा आपका minus 2 minus 5 option number B is the correct answer next देखिए बहुपद x plus 1 x work minus x minus x4 plus 1 के लिए गहात होगी तो इसके लिए जब इसको हल करेंगे ना इसके लिए घात مुख्य रूप से क्या हैगी तो इसमें आपको बताना है 5 ठीके या बता देना है 5 बता देना है इसके बाद में दो और objective है आपके यसमें ये देखिए ये आपके दो objective और बचे हैं ये और में बता दू उसके बाद में देखिए आप यदि द्विगात भहुपद के सुन्यक माइनस 3 तता फोरो तो द्विगात भहुपद होगा तो इसमें बताना है x वर्ग माइनस x माइनस 12 ठीके option number 1 option number 1 is the correct answer इसके बाद में next देखिए किसी भहुपद के कुल सुन्यक उस भहुपद के आरेक के निमन लिकित पर प्रतिछेदन में कुल बिंदूओं की संख्या के बराबर होते हैं तो इसमें आएगा एक्स अक्षर पर ठीके एक्स अक्षर होगा इसमें आपको याद रखना है ये आपके सारे जो most important उसमें आए हैं तो सारे मैंने objective objective बता दिये हैं और कुछ प्रसन भी मैंने पहले आपको बताए है उन्ही के आदर पर आप पुरा पेपर हलकर काएंगे धन्यवाद